आज के अपीसोड में हम बात करेंगे कि यूटूब पर आपको लॉण्टर्म वीडियो बनाने चाहिए या फिर शोड्रम वीडियो। Coming Up Hi Everyone, I am Harshwaran और आज के अपीसोड में आपका सवाकत है आज के पिसोड में हम बात करेंगे कि आपको अगर YouTube पर grow करना है तो आपको कौन सी strategy अपनानी पड़ेगी क्या आपको short term videos बनाने चाहिए जो कि आज कल news में popular है जैसे कि जो कोई ऐसी news आई है जो trending है जैसे कि अभी केरिलाबाद trending topic में है जो कि बहुत बड़ी news है इंडिया में तो क्या आपको उस पर वीडियो बनाने चाहिए या फिर आपको long term सोचना चाहिए और उसके लिए क्या आपको long term videos बनाएं चाहिए ऐसे videos जो useful हो जो ना केवल आज देखे जाए बल्कि आने वाले कुछ years में भी उनकी relevancy रहे तो इन सब के बारे में हम बात करेंगे आज और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जल्दी से सब्सक्राइब कर ले और सब्सक्राइब करने के लिए इस वीडियो की नीचे जो red color का button दिखाए देरा है उसको press कर दें और bell icon को भी द्रवाना ना भूले उससे आप इस चैनल के किसी भी वीडियो को मिस नहीं करेंगी so having said that let's get started देखे जो भी हम ये creators हैं तो हमारे लिए especially जो की beginners हैं और जो जिनों ने अभी अभी start किया है इनके चैनल पर इतने subscriber नहीं है इतने views नहीं है तो उनके लिए ये चीज बार बार दिमाग में आती है कि क्योंकि हम चाहते हैं कि हमारे भी subscribe जल्दी से increase हो जाए हमारे views जल्दी से बढ़ जाए ताकि हमारी अच्छी से earning आने शुरू हो जाए और क्योंकि आपको पता है कि YouTube पर बहुत मैने लगती है वीडियो बनाने में और YouTube पर आप भी सोचता है कि कैसे कि चल्दी से चल्दी में grow करूं किस से मैं इसके shortcut कोई में देखूं जिससे कि मेरे subscribers overnight increase हो जाए तो ऐसा कुछ नहीं होता है मैं आपको बता दूँ अगर देखो इसमें आपको दो चीज देखनी पड़ेगी नमबर वन एक तो आप अना short term videos बना सकते हैं जो कि अभी trending news में हैं जैसे कि news पे जो कोई viral topic अगर आज कल कोई चल रहा है तो आप अगर उस पर videos बनाएंगे ठीक है तो उसमें आपके जो channel के हैं या आपके videos के views बढ़ने में या फिर subscriber increase होने में उनके कुछ chances है हाला कि बहुत सारे creators हैं जो इसी पर ही काम करते हैं उनकोंने channel ही इसी चीज का बनाया हुआ है तो वो जो भी trending topic होता है news में उसी पर video बनाते हैं तो जो main जो video viral होगा वो उनका होगा आपका नहीं होगा लेकिन आपके भी chances हैं क्योंकि जब कोई viewer कोई एक तरह का video देखता ह है कि इसी तरह का यह video और है अगर आप देखना चाहते हैं तो क्योंकि वो suggested video में आपने देखा होगा side में आते हैं या फिर अगर आप mobile पर देखने तो नीचे आते हैं suggested videos में और उसकी home screen पर home feed पर भी यह आते हैं तो उसमें आपके chances है कि वो आपके channel पर आए आपके videos को द branding में है आज कर वो कल दूसरी news आ जाजएगी और उसका crazy खतम हो जाएगा तो वो hardly आपको one month और two month तक ही आपको views देगी या फिर आपको subscribe करेगी और mostly क्या होता है कि जैसे आप अगर news के लिए या तो फिर आप news का ही channel बनाएं ठीक है अगर आप news का ही channel बनाएं तो जो भी viral उससे related content को और वो expect करता है कि आपका जो next video आएगा that would be on that news topic और उसी topic पर आएगा आपका अगला video लेकिन अगर ऐसा नहीं होता है suppose करो आप उसके बाद कोई आपने regular how to videos बना देते हो जैसे कि मैं बनाता हूं जैसे मेरे videos होते हैं YouTube पर growth strategy के लिए या फिर online money making के लिए तो मै इन चीजों पर video बना रहा हूं तो मेरी audience जो है you expect करती है कि मैं इसी पर video बनाओ और जो मेरे video next आएगा वो इनी topic पर आएगा या फिर कोई इनी से related topic पर आएगा लेकिन मैं suddenly अगर viral news जो की trending news में चल रहा है उस topic पर बना लूँ तो मेरे जो subscribers already है वो नहीं उसको like करेंगे या पर मैं अगर news का बना देता हूं तो हो सकता है मेरे subscribers कुछ increase हो जाएं लेकिन तब ऐसी situation में क्या होगा मेरी जो audience होगी वो mixed audience होगी कोई उसमें news देख रहा है कोई वो चाह रहा है लेकिन मैं video बनाओंगा तो वो video होगा दूसरे topic पर तो एक वाली audience जो एक segment है audience का वो न तो उस topic पर video बनाई नहीं रहे हो जिस topic के लिए उसने आपके channel को subscribe किया था तो यह बहुत ही important है कि आप यह चीज़ decide कर लें आपको क्या करना है और मैं एक बार बता दूँ आपको YouTube एक marathon है sprint नहीं है sprint बहुत छोटी होती है जो कि आप जल्दी से भाग कर आप उसको finish line पर पहुंच जाते हैं लेकिन marathon long term game होता है वहाँ पर आपको slowly और pace maintain करकर run करना होता है तब ही आप marathon में जीत सकते हैं तो YouTube एक marathon है और जिंदगी भी एक marathon है यह कोई sprint नहीं है यहां पर कोई short cut नहीं चलते हैं कोई short term strategies नहीं चलती हों हाला कि आप एक काम कर सकते हैं कि आप short term plus में mix कर दें आप long term strategy तो आपको short term videos बना सकते हैं जिससे कि आप suddenly कुछ views आपके increase हो जाएं कि subscriber increase हो जाएं लेकिन अगें वही problem रहेगी आपकी audience को audience खतम होने का खतरा उसमें रहेगा तो यह चीज़ आप ध्यान में रखें तो आप short term video बना सकते हैं या long term बना सकते हैं आपको यह खुद ही देखना है अब दूसरी बात इसमें यह भ हैं वहाँ पर भी मैंने कुछ ऐसे वाइरल जो trending news चल रहे थी उस पर मैंने वीडियो बनाया थे जैसे कि कुछ जीओ वाले तो उसमें एकदम से suddenly मेरी increase होई थी व्यूज भी और कुछ सब्सक्राइबर भी इंक्रीज होए थे लेकिन वह short term रहा थोड़े दिन रहा उसके ब बार भी वह उसी पर उनके व्यूज आते हैं लोग उनको सर्च करते हैं उनको देखते हैं उनसे सीखते हैं और उससे मेरी earning भी होती है तो आपको यह देखना है कि आप सिर्फ one or two months के लिए चाहते हैं या फिर आप long term strategy अपनाना चाहते हैं या long term useful videos बनाना चाहते हैं तो य मेरे हिसाब से आपको long term के लिए जाना चाहिए unless you want to try your hands on that. अगर आप उस चीज में try करना चाहते हैं तो you are most welcome to go short term but मेरी strategy मेरी strategy है और मेरी recommendation भी है कि आप long term पर ही जाएं short term के लिए ना जाए लाकि या फिर आप ऐसा कर सकते हैं कि जैसे कि आपने अभी तक जैसे मेरा channel है इसने अभी तक 4000 hours का mark cross नहीं किया है हाला कि 1000 subscribers का mark इसने cross कर लिया है 4000 hours of watch time last 365 days में वो cross नहीं किया है और वो मैंने half cross कर लिया है 2.5 thousand hours और 2.5 के hours इसने watch time मेरा हो गया है complete कुछ बाकी भी रहता है हाला कि तो आप ऐसा कर सकते हैं कि अगर आपको suddenly उस मार्क तक cross करना है monetization on करने है अपने channel पर तो आप कुछ short term videos बना ले और जब आप उस level पर पहुंचें वह 4000 hours और 1000 subscribers का mark आप cross कर दें उसके बाद आप फिर long term strategy को अपना सकते हैं तो यह सब आपक पहनत लगती है बहुत जादा hard work लगता है और resources लगते हैं कितने सारे तो आप देखे कि आप चाहते हैं कि जो भी आप hard work कर रहें वह आने वाली समय तक आपको earning दे या आने वाले समय तक आपको views दे तो ऐसा होना चाहिए ना कि यह कि अगर आपने बनाय आपको पताईए एक वीडियो अच्छा सा वीडियो बनाने में एक दिन पूरा लग जाता है एक दिन उस में शूटिंग में फिर एडिटिंग में फिर अपलोडिंग में फिर प्रमोशन में बहुत सारी चीज लगती हैं तो उसको अगर आप चाहते हैं कि सिर्फ कुछी दिन चले तो I don't think क वो आपके लिए वर्थ यॉर एफट है आप अगर बना रहे हैं तो आप लॉंग टम सोची कि आने वाले कुछ समय तक तो at least उसके व्यूज आते रहें या वो रेलिवेंट रहें तो इनी टॉपिक पर आप वीडियो बनाएं ये मेरी सेजेशन है बाकि आप क्या सोचते है में को कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और आज का अपिसोड आपको कैसा लगा ये भी प्लीज कमेंट सेक्शन में में जरूर बताएं और मेरी आपसे सर्फ यही रिक्वेस्ट है कि आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक का बटन दबा दें कमेंस में कुछ लि झाल झाल